आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आप जानते हैं कि केंद्र सरकार के कर्मचारी हो या फिर राज्य सरकार के कर्मचारी, दोनों के महँगाई भत्ते में वर्ष में दो बार वृद्धि की जाती है। एक पहली जो वृद्धि होती है वो जनवरी माह में होती है और उसी वर्ष की दूसरी वृद्धि जुलाई माह में होती है। ऐसे में वर्ष 2023 का आगाज हो चुका है और जनवरी माह का जो महँगाई भत्ता है वो अभी घोषित नहीं हुआ है और उसी संदर्भ में न्यूज है अपनी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। सरकारी कर्मचारियों के महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी पर कैबिनेट की मुहर, होली से पहले सरकार करेगी ऐलान। महँगाई भत्ता में बढ़ोतरी का इंतजार कर रहे सरकारी कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। खबर है कि कल हुए मोदी कैबिनेट की बैठक में सरकार ने महँगाई भत्ता में बढ़ोतरी को लेकर फैसला लिया है। बताया जा रहा है कि कैबिनेट ने सरकारी कर्मचारियों के महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी के प्रस्ताव पर मुहर जल्द ही लगा दी जाएगी। हालाँकि इस बारे में अभी औपचारिक तौर पर ऐलान होना बाकी है। मोदी कैबिनेट ने बुधवार को महँगाई भत्ते के आंकड़े की समीक्षा की, लेकिन इस बारे में औपचारिक मंजूरी का ऐलान अभी नहीं किया गया है। बताया जा रहा है कि DA को बढ़ाकर बयालीस फीसदी करने पर सहमति बनाई जानी है। सूत्रों का दावा है कि पीएम मोदी होली से पहले इसका ऐलान कर सकते हैं। होली के बाद वित्त मंत्रालय इसका नोटिफिकेशन जारी करेगा। मार्च की सैलरी के साथ ही बढ़े हुए महँगाई भत्ते का भुगतान होना है। कर्मचारियों को दो महीने का एरियर भी मिलेगा। चार प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ DA बढ़कर बयालीस प्रतिशत हो जाएगा। तो आप जानते हैं कि वर्तमान में अड़तीस फीसदी DA मिल रहा है और चार प्रतिशत DA बढ़ने की पूरी संभावना है। इस तरह से अड़तीस और चार फीसदी को जोड़ लें तो ये बनता है बयालीस प्रतिशत और ये बयालीस प्रतिशत आपका महँगाई भत्ता वर्ष 2023 में हो जाने वाला है। तो दोस्तों, इस प्रकार से इंतजार करना होगा, लेकिन नोटिफिकेशन लगभग तय है कि चार प्रतिशत के महँगाई भत्ते में वृद्धि आपकी हो जानी है। तो दोस्तों, यहाँ पे हम आपको बता दें कि जनवरी माह से ही आपको दिया जाएगा। जनवरी माह से जिनका जितने महीने का शेष रह जाएगा DA, वो चार प्रतिशत के हिसाब से उनको एरियर के रूप में ये धनराशि उन्हें दी जाएगी, चाहे वो राज्य कर्मचारी हो या फिर केंद्रीय कर्मचारी। आइए दोस्तों, देखते हैं अगली खबर को। दोस्तों, वर्तमान में होली का अवकाश होने वाला है और ऐसे में अवकाश को लेकर काफ़ी उहापोह की स्थिति बनी हुई है कि किस तारीख को हमारा अवकाश पड़ेगा। तो यहाँ बेसिक शिक्षा परिषद की जो अवकाश तालिका है वो आपकी स्क्रीन पे दिख रही है और यहाँ पाँचवें और छठे क्रमांक पे देखें तो होलिका दहन के लिए सात मार्च 2023 यानी मंगलवार के दिन और होली के लिए आठ मार्च 2023 यानी बुधवार के दिन दो दिनों का अवकाश घोषित किया गया है। तो इस प्रकार से सात और आठ मार्च को यानी मंगलवार और बुधवार को अवकाश रहेगा, जो कि बेसिक शिक्षा परिषद की अवकाश तालिका में दो ही दिन का अवकाश दिया गया है। इसके अलावा कुछ जनपदों में अस्थानीय अवकाश भी घोषित किया गया है। आइए एक जनपद का आदेश मेरे पास आ चुका है, उसे हम दिखाते हैं। वहीं अगर दोस्तों स्थानीय अवकाश की बात करें तो अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बांदा का आदेश 27 फरवरी को दिया गया है और यहाँ दिनांक 9 तीन 2023 को होली पर्व का स्थानीय अवकाश घोषित किए जाने के संबंध में इन्होंने आदेशित भी कर दिया है। और इस आदेश में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नौ तीन दो हज़ार तेईस को होली पर्व का स्थानीय अवकाश रहेगा। प्रिंसी मौर्य, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बांदा। तो दोस्तों, इस प्रकार के ऑथेंटिक सूचना जब तक आपको न मिल जाए तब तक यकीन न कीजिएगा। अवकाश तालिका में दो ही दिन का अवकाश दिया गया है, सात और आठ तारीख को। तो जैसा हो आप अपने हिसाब से निर्णय लीजिएगा। फिलहाल आइए देखते हैं अगले समाचार को।
दोस्तों, अगली खबर सदन से है और सदन में हमारे बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री संदीप सिंह जी ने स्पष्ट तौर पर कह दिया है कि हमारे बेसिक शिक्षा परिषद में शिक्षकों की कमी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे उन्होंने स्पष्ट तौर पर यह बताया है कि शिक्षा मित्र, शिक्षक, अनुदेशक सभी मिलाकर कहीं ना कहीं शिक्षक छात्र अनुपात बिल्कुल सही है, शिक्षकों की कमी नहीं है और ना ही सरकार के पास कोई भर्ती की तैयारी है। तो ऐसे में इनके बयान को लेकर काफ़ी चर्चा है कि क्या ये बयान इनका सही है, जो आंकड़े ये बता रहे हैं सही है या गलत है, क्योंकि इन्होंने शिक्षकों की कमी को बिल्कुल सिरे से खारिज कर दिया है। आइए दोस्तों देखते हैं अगली खबर को। मांगे पूरी नहीं हुई तो 11 अप्रैल को देशव्यापी प्रदर्शन करेंगे कर्मचारी शिक्षक संयुक्त मोर्चा। यहाँ पर दोस्तों लखनऊ से खबर है, कर्मचारी शिक्षक संयुक्त मोर्चा के आह्वान पर कर्मचारी 11 अप्रैल को सभी जिलों में धरना प्रदर्शन करेंगे। प्रदर्शन में राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद, उत्तर प्रदेश स्थानीय निकाय कर्मचारी महासंघ, प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षक संघ, उत्तर प्रदेश राजकीय निगम कर्मचारी महासंघ एवं रोडवेज कर्मचारी संयुक्त परिषद तथा विकास प्राधिकरणों के 27 लाख कर्मचारी व शिक्षक शामिल होंगे। यहाँ आगे बताया गया है कि यह निर्णय बुधवार को कर्मचारी संयुक्त मोर्चा की बैठक में लिया गया है। मोर्चा के अध्यक्ष बीपी मिश्र ने बताया है कि 8 दिसंबर 2021 को तत्कालीन मुख्य सचिव की अध्यक्षता में हुई बैठक में जो निर्णय लिया गया था, उसके निर्णय का क्रियान्वयन अब तक नहीं हुआ है। मोर्चा के महासचिव शशि कुमार मिश्र ने बताया है कि स्थानीय निकाय के कर्मियों की कैशलेस इलाज, वेतन विसंगति, पुरानी पेंशन बहाली, संविदा कर्मियों के विनियमितीकरण जैसे कई समस्याओं पर हुए निर्णयों का भी क्रियान्वयन नहीं हुआ है। पदाधिकारियों ने चेतावनी दी है कि 11 अप्रैल तक मांगों पर फैसला नहीं हुआ तो उसी दिन आंदोलन की घोषणा की जाएगी। तो दोस्तों ये रहे अब तक के मुख्य समाचार। वीडियो अच्छा लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के अपडेट्स आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।